Hello students, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करने वाले हैं पॉलिटी का क्लास एट्थ का चैप्टर नंबर सिक्स, जिसमें हम संसद, लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति व प्रधानमंत्री, इनके बारे में हम बेसिक जो बातें हैं वो करेंगे, उनसे संबंधित जो प्रश्न आपके एग्जाम में आते हैं वो देखेंगे और डिटेल में हम क्लास नाइन्थ में पढ़ने वाले हैं। लेकिन जरूरी है आपका इन चैप्टर को अच्छे से समझना, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो किस तरीके के आएंगे वो तो एग्जामिनर के ऊपर होता है। पॉलिटी में सभी चीजें जो है वो समझने वाली हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, संघीय शासन व्यवस्था में राष्ट्रीय सरकार को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर है, इसे हम संघीय सरकार भी कहते हैं, संघ सरकार भी कहते हैं और केंद्रीय सरकार भी कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, संघीय शासन व्यवस्था से क्या तात्पर्य है? तो संघीय शासन व्यवस्था से तात्पर्य है कि जब किसी देश में शासन की शक्तियां केंद्र और राज्यों के बीच स्पष्ट रूप से विभाजित हों, उदाहरण के लिए द्विसदनात्मक विधायिका, यानी केंद्र में भी दो सदन है, लोकसभा और राज्यसभा, और राज्य में भी दो सदन है, विधानसभा और विधान परिषद, तो दोनों की ही शक्तियों में विभाजन है। नेक्स्ट है थर्ड, शासन का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? तो संवैधानिक अध्यक्ष जो है वो हमारे राष्ट्रपति जी होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फोर, भारत में संसदीय शासन प्रणाली के अंतर्गत कार्यपालिका और व्यवस्थापिका में कौन-कौन आते हैं? तो जब संसदीय शासन प्रणाली के अंतर्गत बात करते हैं तो कार्यपालिका में आते हैं राष्ट्रपति जी, प्रधानमंत्री और मंत्री परिषद, जो कि जो भी कानून होता है उसको बनाने का काम करते हैं। नेक्स्ट आते हैं व्यवस्थापिका, इसके अंतर्गत आते हैं संसद, जिसमें राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, ये सभी कौन है? व्यवस्थापिका के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन फाइव, कौन कार्यपालिका और व्यवस्थापिका दोनों ही अंगों में आते हैं? तो वो है राष्ट्रपति जी। राष्ट्रपति जी जो है वह जब भी कानून बनाने का कार्य होता है तो वहां पर भी शामिल होते हैं, क्योंकि इनकी सहमति के बिना कोई भी कानून नहीं बन पाता है। इसके बाद व्यवस्थापिका के अंदर कोई भी कानून में या बिल जो होता है उसमें अगर बिना सिग्नेचर के राष्ट्रपति जी के वो आगे नहीं बढ़ता है, तो दोनों ही अंगों में ये सम्मिलित होते हैं। तो राष्ट्रपति जी का जो है वह अहम रोल होता है। संसद की बैठक कौन बुलाते हैं? तो संसद की बैठक बुलाना या आहूत करना, ये जो वर्ड आता है तो यह बुलाते हैं राष्ट्रपति जी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, संसद का कोई भी विधेयक किसके हस्ताक्षर के बाद ही कानून बनता है? यानी कोई भी विधेयक, यानी कानून बनने से पहले उसे विधेयक कहा जाता है, लेकिन जैसे ही राष्ट्रपति जी उस पर साइन कर देते हैं तो वह विधेयक ही कानून बन जाता है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन एट, संघ सूची समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाने की शक्ति किसके पास है? तो तीन सूची होती है, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो इसमें संघ सूची पर कानून बनाने का अधिकार है संसद के पास। इसी तरीके से समवर्ती सूची पर भी संसद बना सकती है और जो तीसरी है राज्य सूची, उस पर राज्य कानून बनाता है और समवर्ती सूची ऐसी सूची है जिसमें राज्य और केंद्र दोनों ही कानून बनाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नाइन, संसद के कितने सदन हैं? तो संसद के देखते हैं हम, दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, संसद के कितने अंग होते हैं? तो इसका आंसर है राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन, लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? तो लोकसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या होती है पाँच सौ बावन सदस्य। वर्तमान में सदस्यों की संख्या है पाँच सौ तैतालीस। ठीक है, पहले थी 545 जिसमें दो एंग्लो इंडियन जो है उनकी सदस्यता समाप्त हो चुकी है, अब है 543 जिनको आपको याद रखना है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, लोकसभा को भंग किसकी सिफारिश पर किया जा सकता है? तो हम जानते हैं कि लोकसभा और राज्यसभा, जिसमें लोकसभा को भंग किया जा सकता है क्योंकि ये अस्थायी सदन है, लेकिन राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता क्योंकि वो अस्थायी सदन, सॉरी राज्यसभा जो है वो क्या है, स्थायी सदन है, वो कभी भी भंग नहीं होती है। तो यह मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर भंग होती है। क्वेश्चन थर्टीन, लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो लोकसभा का जो कार्यकाल है वह होता है पांच वर्ष का। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, राज्यसभा में सदस्यों का चुनाव कैसे होता है? राज्यसभा में सदस्यों का चुनाव होता है राज्यों और संघ शासित राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा, यानी वहां के जो राज्य हैं वहां और जो केंद्र शासित राज्य हैं हमारे, वहां की जो विधानसभाएं हैं वहां के निर्वाचित सदस्यों द्वारा राज्यसभा में सदस्यों का चुनाव होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, तो राज्यसभा में हमने देखा कि राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से वहां से सदस्य आ रहे थे, लेकिन लोकसभा में सदस्यों का चुनाव कैसे हो रहा है? यहाँ पर सदस्यों का चुनाव जो है वो जनता द्वारा मताधिकार के आधार पर होता है। यह संसद का जनता द्वारा निर्वाचित जनप्रतिनिधि सदन है, जिसमें सदस्यों का चुनाव जनता द्वारा वयस्क मताधिकार के आधार पर होता है, यानी यहाँ पर हम डायरेक्ट वोट करते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी होती है? इसकी अधिकतम संख्या है 250। वहीं पर लोकसभा की अगर देखें तो वहां थी पाँच सौ बावन अधिकतम संख्या, जिसमें वर्तमान में कितनी है?
543, ठीक है। राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या है 250, जिसमें 238 सदस्यों का निर्वाचन और 12 सदस्य राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। और यही जो 12 सदस्य हैं, जब राष्ट्रपति का निर्वाचन हो रहा होता है तो वहां पर ये 12 सदस्य जो है वो वोट नहीं करते हैं। क्यों? क्योंकि ये तो राष्ट्रपति के द्वारा ही मनोनीत हैं, इसीलिए ये वहां शामिल नहीं होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 17, राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? 6 वर्ष। वहीं लोकसभा का कार्यकाल होता है 5 वर्ष। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 18, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? तो इसका आंसर है 30 वर्ष, ठीक है। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए 30 वर्ष होना चाहिए, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 19, देखिए कंपैरिजन करके अगर आप याद करेंगे तो ये चीजें और भी ज्यादा इजी हो जाती हैं। तो जहां भी आप नोट कर रहे हैं, एक साइड राज्यसभा लिखिए, दूसरे साइड लोकसभा लिखिए, तो इससे आपको बहुत आसानी हो जाएगी। लोकसभा का सदस्य बनने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? तो इसका आंसर है 25 वर्ष। जैसे एक साइड अगर आप राज्यसभा लिखते हैं तो वहां लिखेंगे कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए 25 वर्ष होना उम्र होनी चाहिए। यहाँ पर कार्यकाल जो है वो 5 वर्ष होता है। वहीं राज्यसभा की बात करें तो वहां पर 30 वर्ष होती है उम्र और वहां कार्यकाल जो है वो 6 वर्ष का होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 20, लोकसभा की बैठक कौन बुलाता है? तो इनकी बैठक जो है वो लोकसभा अध्यक्ष बुलाते हैं, जो कि वर्तमान में है ओम बिरला जी। देखिए बैठक को कौन करता है, बैठक कर कौन रहे हैं? लोकसभा अध्यक्ष। लेकिन बैठक बुलाई किसने है? राष्ट्रपति ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 21, राज्यसभा की बैठक का संचालन कौन करता है? लोकसभा में तो कर रहे हैं लोकसभा स्पीकर और लोकसभा अध्यक्ष कर रहे हैं, जिन्हें स्पीकर भी कहते हैं। उसी तरीके से राज्यसभा की बैठक का संचालन करते हैं उपराष्ट्रपति, ठीक है, जिन्हें राज्यसभा का सभापति कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 22, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? तो हमने अभी देखा कि राज्यसभा के जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? उपराष्ट्रपति। यही पदेन सभापति होते हैं, तो उपराष्ट्रपति ही जो सभापति के रूप में कार्य कर रहे होते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन 23, लोकसभा का अध्यक्ष और उपाध्यक्ष कहाँ से चुने जाते हैं? तो ये चुने जाते हैं उन्हीं सदस्यों में से जो कि लोकसभा में हैं। लोकसभा के अध्यक्ष जो है लोकसभा के सदस्यों में से एक चुना जाता है, जिसे स्पीकर कहते हैं, और उपाध्यक्ष जो है वह भी वहीं से चुने जाते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, एक सौ चारवां संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा में किन सदस्यों का मनोनयन समाप्त कर दिया गया है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आने वाला प्रश्न है ये, क्योंकि ये बिल्कुल अभी की ही न्यूज है, क्योंकि इससे पहले आपका एग्जाम हो चुका था, उसके बाद ये न्यूज जो है वो आई है कि एक सौ चारवां संविधान संशोधन के तहत राष्ट्रपति जी जो दो एंग्लो इंडियन इनका मनोनयन करते थे, अब उनकी सदस्यता समाप्त कर दी गई है। तो इसीलिए जो अधिकतम संख्या 545 हुआ करती थी, अब वो 543 रह गई है। तो ये संविधान संशोधन है एक सौ चारवां। एंग्लो इंडियन का मनोनयन का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो ये अनुच्छेद है 331, ठीक है। अब इन, ये जो सदस्यता है वो समाप्त हो चुकी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 26, कार्यपालिका द्वारा बजट को कहाँ पेश किया जाता है? तो यह बजट जो है वो संसद में पेश किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 27, संविधान में संशोधन करने की शक्ति किसके पास है? तो यह संशोधन जो है वह करते हैं संसद। संसद में जो लोकसभा और राज्यसभा, यहाँ से ही संविधान में संशोधन करने की शक्ति जो है इन लोगों के पास में ही होती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के विरुद्ध कार्रवाई कर सकती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 28, उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के विरुद्ध कार्रवाई किस प्रक्रिया द्वारा किया जा सकता है? यहाँ ये प्रश्न पूछा गया है कि जो हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ के जो न्यायाधीश हैं इनके विरुद्ध कार्रवाई अगर करनी होगी तो वो उसके लिए कौन सा प्रोसेस होगा? तो वो होगा महाअभियोग की प्रक्रिया द्वारा, ठीक है। महाअभियोग की प्रक्रिया द्वारा ही उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों के विरुद्ध कार्रवाई की जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 29, संसद, लोकसभा, राज्यसभा के सदस्य क्या कहलाते हैं? ये सदस्य कहलाते हैं एमपी। संसद में जो सदस्य होते हैं यानी लोकसभा और राज्यसभा, इसमें जो सदस्य होते हैं इनको हम कहते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एमपी कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन 30, संसद का प्राथमिक कार्य क्या है? तो सबसे प्राथमिक कार्य होता है इनका कानून बनाना, क्योंकि ये विधायिका का अंग होता है। संसद में ही हम देखते हैं राष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा आते हैं, तो ये इनका काम होता है कानून बनाना। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 31, भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो ये प्रथम नागरिक जो है वो राष्ट्रपति जी होते हैं, जो कि हम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं कि भारत के जो संवैधानिक प्रमुख हैं वो राष्ट्रपति जी हैं। भारत के जो प्रथम नागरिक हैं वो राष्ट्रपति जी हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी टू, राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार किया जाता है? तो राष्ट्रपति का जो निर्वाचन है वो किया जाता है निर्वाचन मंडल द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से। ठीक है, प्रधानमंत्री का निर्वाचन हम करते हैं, चुनाव करते हैं हम प्रत्यक्ष रूप से, लेकिन राष्ट्रपति जी का क्या हो रहा है? निर्वाचन। निर्वाचन मंडल द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से लोकसभा, राज्यसभा और संघ शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों द्वारा राष्ट्रपति जी का निर्वाचन किया जाता है। नेक्स्ट है, और राष्ट्रपति जी ने जो बारह सदस्यों का मनोनयन कर रहे थे राज्यसभा के अंदर, वो यहाँ पर शामिल नहीं होंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्टी थ्री, राष्ट्रपति बनने के लिए उम्र क्या है? तो राष्ट्रपति बनने के राष्ट्रपति बनने के लिए तो इसका आंसर है राष्ट्रपति बनने के लिए उम्र होती है 35 वर्ष। वहीं अगर हम कंपैरिजन करें प्रधानमंत्री की, तो वहाँ आपको लिखना है कि प्रधानमंत्री बनने के लिए उम्र होती है 25 वर्ष, लेकिन इसके लिए राष्ट्रपति बनने के लिए 35 वर्ष होना जरूरी है और लोकसभा का सदस्य बनने योग्य हो। क्वेश्चन थर्टी फोर, राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है पांच वर्ष का। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, संसद किस प्रक्रिया के द्वारा राष्ट्रपति का कार्यकाल पूरा होने से पहले उसे हटाया जा सकता है? तो ये प्रक्रिया जो है वह है महाअभियोग की प्रक्रिया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, जब संसद का सत्र नहीं चल रहा हो तब आवश्यकता होने पर अध्यादेश जारी कौन करता है? संसद का जब सत्र ना चल रहा हो यानी लोकसभा राज्यसभा की बैठक ना हो रही हो, तब आवश्यकता पड़ रही हो, तब अध्यादेश जारी कौन करेगा? तो अध्यादेश जारी करेंगे हमारे राष्ट्रपति जी। क्वेश्चन थर्टी सेवन, राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करते हैं? तो राष्ट्रपति नियुक्ति करते हैं प्रधानमंत्री की, मंत्रिपरिषद के सदस्यों की, राज्यपाल की, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति करते हैं। कौन करते हैं? राष्ट्रपति जी। क्वेश्चन थर्टी एट, भारत के सैन्य बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तीनों सेनाओं का प्रमुख, जल सेना, थल सेना और वायु सेना। तो इनका जो प्रमुख है वो होते हैं राष्ट्रपति। क्वेश्चन थर्टी नाइन, राष्ट्रपति द्वारा आपातकालीन शक्तियों का किस अनुच्छेद में प्रावधान है?
तो यह है अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और 360। तो इन, इनके अंतर्गत क्या है कि अनुच्छेद तीन सौ बावन में है कि युद्ध या बाहरी आक्रमण की स्थिति में राष्ट्रपति आपातकाल बुलाते हैं। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में राज्य में संवैधानिक संकट होने पर, अनुच्छेद 360 में राष्ट्र में वित्तीय संकट आने पर। ठीक है, याद रखना है कि तीन सौ बावन में युद्ध या बाहरी आक्रमण, तीन सौ छप्पन राज्य में संवैधानिक संकट होने पर और 360 में राष्ट्र में वित्तीय संकट होने पर राष्ट्रपति के द्वारा आपातकालीन शक्तियाँ जो है उनका प्रावधान किया गया है। क्वेश्चन 40, उपराष्ट्रपति बनने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? उपराष्ट्रपति बनने के लिए 35 वर्ष होनी चाहिए और जो कि राज्यसभा का सदस्य बनने योग्य हो। यही जब हमने राष्ट्रपति की बात की थी तो उनके लिए उम्र होनी चाहिए 30 वर्ष और जो कि वह लोकसभा का सदस्य बनने के योग्य रखते हों। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? तो उपराष्ट्रपति का कार्यकाल होता है 5 वर्ष का। क्वेश्चन 42, मंत्रिमंडल की नियुक्ति किसकी सलाह पर राष्ट्रपति करते हैं? तो यह प्रधानमंत्री की सलाह पर ही करते हैं। राष्ट्रपति जी उस मंत्रिमंडल में से ही एक जो मुखिया है उनको चुनते हैं, तो वह भी प्रधानमंत्री कौन नियुक्त करते हैं? राष्ट्रपति। और प्रधानमंत्री के अंडर में जो भी मंत्रिपरिषद होती है, मंत्रिमंडल जो उन सदस्य होते हैं उनकी नियुक्ति भी कौन करते हैं? राष्ट्रपति जी। क्वेश्चन 43, मंत्रिपरिषद किसे कहा जाता है? तो मंत्रिपरिषद के अंतर्गत आएँगे कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्रियों के सम्मिलित रूप। तो कैबिनेट मंत्री कौन होते हैं? जो हम देखते हैं कि गृह मंत्री, रेल मंत्री, तो इन मंत्रियों के जो हम नाम सुनते हैं ये सभी कैबिनेट मंत्री के अंतर्गत आते हैं। तो मंत्री परिषद कहेंगे हम कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, उपमंत्रियों के सम्मिलित रूप को कहा जाता है मंत्री परिषद। क्वेश्चन 44, मंत्रिमंडल किसे कहा जाता है? हमने अभी मंत्री परिषद देखा था जिसमें केवल कैबिनेट मंत्री अगर हम निकाल दें तो वो कैबिनेट मंत्री जो हैं वही कहलाते हैं मंत्रिमंडल। मंत्रिपरिषद के बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो ये अध्यक्षता करते हैं प्रधानमंत्री, क्योंकि ये मंत्रिपरिषद के मुखिया होते हैं। राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच संपर्क कड़ी का कार्य कौन करता है? तो इनके बीच में जो कड़ी का काम करते हैं वो होते हैं प्रधानमंत्री। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47, महाअभियोग का क्या अर्थ है? महाअभियोग का अर्थ है कि संसद द्वारा राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की विधि, जो हमने अभी पढ़ी थी कि किस प्रक्रिया के द्वारा इन्हें हटाया जा सकता है। तो महाअभियोग का अर्थ क्या है? हटाने की विधि।
नेक्स्ट है, एक संक्रमणीय आनुपातिक प्रतिनिधित्व क्या है? तो इसका अर्थ है कि मतदान की वह प्रणाली जिसमें निर्धारित मत प्राप्त करने के लिए विभिन्न उम्मीदवारों में मतों का विभाजन कर एक निश्चित अनुपात के आधार पर प्रतिनिधित्व करना। तो यह प्रक्रिया जो है वो राष्ट्रपति के निर्वाचन के समय कार्य करती है। क्वेश्चन नंबर 49, संघात्मक व्यवस्था की मुख्य विशेषता है। संघात्मक व्यवस्था की मुख्य विशेषता है शक्तियों का विभाजन, क्योंकि हम पहले पढ़ चुके हैं कि संघात्मक व्यवस्था जो है वह केंद्र की अलग है और राज्य की अलग है, तो इन दोनों में ही शक्तियों का विभाजन है। तो ये चैप्टर जो है वो आपका यहाँ कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम करेंगे चैप्टर नंबर सेवन क्लास एट का। इसी तरीके से आप लगातार वीडियो देखते रहिए और अपनी पढ़ाई जो है वो रेगुलर रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. वो रेगुलर रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.